एक वर्ष में होते हैं 365 दिन। 365 दिनों में होते हैं कुछ विशेष दिन, जैसे होली, दिवाली। इन विशेष दिनों में नक्षत्रों की होती है अति उत्तम स्थिति। इस अलौकिक समय में विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए विशेष मुहूर्त में किया जाता है कवच का निर्माण। ये कवच हर तरह के बुरे प्रभाव से तो हमारी रक्षा करते ही हैं, साथ ही जिस विशेष कामना के लिए हम इन्हें धारण करते हैं उसे पूरा करने का मार्ग प्रशस्त करते हैं। ये कवच केवल उनके लिए निर्मित किया जाता है जो मनुष्य समय ना होने के कारण प्रतिदिन पूजा पाठ नहीं कर पाते और दुख भोगते रहते हैं। कवच के निर्माण का समय बहुत सीमित होता है, इसलिए कवच का निर्माण भी बहुत कम संख्या में हो पाता है। यदि आपकी भी कोई ऐसी मनोकामना है, यदि आप कवच को प्राप्त करना चाहते हैं, तो हमें संपर्क करें।
ओम सम शनैश्चराय नमः, ये मंत्र है शनि का। नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali, आपका स्वागत अभिनंदन हमारे चैनल Khel grahon Ka में। आज मैं बात करने वाला हूं मार्गी शनि के प्रभाव के बारे में। शनि की इस चाल में आए परिवर्तन से आपकी राशि पर क्या प्रभाव होगा, यही जानना इस एपिसोड का उद्देश्य है, ध्येय है। आइए सबसे पहले जानते हैं शनिदेव के बारे में। शनिदेव सूर्य और छाया के पुत्र हैं, जिन्हें न्याय का देवता भी कहा जाता है। शनि ग्रह के फल अन्य सभी ग्रहों की अपेक्षा अधिक समय तक प्रभावी रहते हैं। इसका कारण है शनि का मंद गति से विचरण करना, अतः शनि सबसे ज़्यादा धीरे चलने वाले ग्रह हैं। शनि को मृत्युलोक का न्यायाधीश भी कहा जाता है और फिर भगवान शिव द्वारा शनि को कर्मानुसार दंड देने का अधिकार भी तो प्राप्त है। कोई दुख भोग रहा है, कोई पीड़ा झेल रहा है, परेशान है, हार गया है, कष्ट उठा रहा है या फिर रोगग्रस्त है, इन सभी का जिम्मेदार शनिदेव को माना जाता है। जिस पर शनिदेव की दृष्टि पड़ गई मानो फिर वहां कुछ भी शेष नहीं रहता। शनि मलेच्छ अकस्मात कुप्रभाव देने वाला ग्रह है, अतः भय सहज स्वाभाविक है। शनि के प्रभाव से मृत्यु, अकाल मृत्यु, रोग, भिन्न भिन्न कष्ट, व्यावसायिक हानि, अपमान, धोखा, द्वेष, ईर्ष्या को भी माना जाता है। पर क्या वास्तविकता भी यही है? क्या यही सत्य है?
कब होती है शनि के अशुभ प्रभाव में कमी? सबसे पहले ये जानने का उद्देश्य है, ये जान लीजिए। जन्म कुंडली में शनि का शुभ ग्रह से संबंध हो या अंतर्दशा शुभ चल रही हो तो साढ़े साती और ढैया का अशुभ प्रभाव कम हो जाता है। यदि शनि जन्म के समय अशुभ ग्रह युति से युक्त हो तो साढ़े साती और ढैया का फल बहुत अशुभ होता है। इसके कारण धनहानि, झगड़े, विघ्न, आय में कमी, अवनति, व्यर्थ कलह, चिंता, रोग आदि परेशान करते हैं। शनि राशि से third house, sixth house, eleventh house में आकर के शुभ प्रभाव देता है। वहीं यदि शनि जन्म कुंडली में लग्नेश, पंचमेश और नवमेश अर्थात तीनों त्रिकोण है, फर्स्ट हाउस, फिफ्थ हाउस और नाइन्थ हाउस होकर के थर्ड हाउस, सिक्स्थ हाउस और इलेवेंथ हाउस में स्थित हो जाए तो शनि की साढ़े साती में सुख संपत्ति प्राप्त होती है, व्यापार में लाभ होता है। अब मैं आपको बता रहा हूं कि इस समय किसे चल रही है शनि की साढ़े साती या किसे चल रहा है ढैया। वर्तमान समय में वृश्चिक राशि, धनु राशि और मकर राशि, इन तीन राशियों को शनि की साढ़े साती चल रही है। वहीं वृष राशि और कन्या राशि को शनि का ढैया चल रहा है। यह स्थिति 24 जनवरी 2020 तक रहेगी। आने वाले समय में अर्थात 24 जनवरी 2020 से धनु राशि, मकर राशि और कुंभ राशि को शनि की साढ़े साती रहेगी। वहीं मिथुन राशि और तुला राशि को शनि का ढैया लग जाएगा। अब आप जानिए किसे शनि सबसे अधिक शुभ प्रभाव दे रहा है। वर्तमान समय में कर्क राशि, तुला राशि और कुंभ राशि वालों को शनि सबसे ज्यादा फायदेमंद स्थिति में है। और 24 जनवरी 2020 से जब सिंह जब शनि बदल करके अपनी खुद की राशि मकर राशि में आ जाएगा, उस स्थिति में सिंह राशि को, वृश्चिक राशि को और मीन राशि वालों को सबसे ज़्यादा फायदेमंद स्थिति में होगा, अतः सबसे ज़्यादा लाभदायक स्थिति होगी इन तीन राशियों की। आइए अब करें वर्तमान की चर्चा, अर्थात कब हुए थे शनिदेव मकरी। अर्थात ये जो प्रोग्राम है, ये जो एपिसोड है, यह है मार्गी शनि पर आधारित। तो मार्गी कब होंगे? जब वक्री होंगे तभी तो मार्गी होंगे। तो सबसे पहले कब हुए थे शनिदेव वक्री? तो 30 अप्रैल 2019 से शनि ग्रह वक्री चल रहे हैं, अर्थात उल्टे चल रहे हैं। वक्री अवस्था में शनि अधिकांश राशियों को नकारात्मक रूप से प्रभावित कर रहे हैं। इस प्रभाव के कारण हर काम में अड़चन, हर काम में बाधाएं और बराबर उनकी तरफ से प्राप्त हो रही है। 18 सितंबर 2019 को शनि ग्रह मार्गी हो रहे हैं। शनि की वक्री से मार्गी हो जाने की चाल बदलने से अधिकांश राशियों के लिए बंद रास्ते खुलते नजर आएंगे। तो आइए जानते हैं शनि की बदली चाल से आपकी किस्मत पर क्या असर हो रहा है, आपकी किस्मत क्या करवट ले रही है। सबसे पहली राशि मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए शनि राशि से नौवें भाव में मार्गी हो रहे हैं। नाइन्थ हाउस को धर्म और भाग्य का भाव कहा जाता है। शनि के मार्गी अवस्था में आने से आपकी पिछली चल रही सभी समस्याएं समाप्त हो जाएगी, एक प्रकार से खत्म हो जाएगी। तो 30 अप्रैल से लटके हुए काम को नए सिरे से चढ़ाने का काम आप कर सकते हैं। जो भी आपका जीवन है, कामकाजी जीवन है, प्रोफेशनल लाइफ है, उनमें तेजी की उम्मीद आप इस समय कर सकते हैं और भाग्य का भी आपको पूरा साथ मिलेगा।
ठीक, दरअसल कर्म फलदाता शनि आपकी राशि से भाग्यस्थान में वक्री से मार्गी हो रहे हैं, तो इस समय आप धार्मिक कार्यों में भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे। इस समय आपको अपनी क्षमता के अनुसार लाभ मिल सकता है। जो आपकी स्ट्रेंथ है, जो आपकी जो आपकी रेंज है, उसके अनुसार आपको गेन मिलेगा। अपने प्रतिस्पर्धी जो भी आपके कंप्यूटर्स हैं उनसे, जो भी आपके अपोनेंट्स हैं, विपक्षी और विरोधियों पर आप हावी रह सकते हैं। राजनीति से जुड़े जातकों के लिए यह समय शानदार कहा जा सकता है। आइए अब बात करते हैं अगली राशि वृष राशि, राशिफल में सेकंड राशि। वृष राशि वालों के लिए यह शनि राशि से आठवें भाव में मार्गी हो रहा है, अर्थात शनि का ढैय्या आपको चल रहा था और शनि का ढैय्या चलते चलते शनि वक्री से मार्गी हो रहे हैं, तो इस समय में आपको कष्टों से छुटकारा मिल सकता है या राहत मिल सकती है। आपके लिए यात्राओं के योग बन रहे हैं। धन वृद्धि के अर्थात फाइनेंशियल गेन के संकेत भी अष्टम शनि आपके लिए कर रहे हैं। यदि कहीं पर आपका पैसा फंसा हुआ है तो प्रयासरत रहें, एफर्ट करते एफर्ट निरंतर करते रहें, तो इस समय यह पैसा निकल सकता है। जो भी आपका वर्किंग एनवायरनमेंट है, जो भी आपका ऑफिस है या कैरियर हाउस है, वहाँ पर आप अनुकूल परिणाम प्राप्त कर सकते हैं। अर्थात वहाँ पर आपके लिए जो आप चाहते हैं वैसे ही एफर्ट्स, वैसे ही सपोर्ट, वैसा ही सहयोग आपको अपने लोगों से मिल सकता है। जिन लोगों को नौकरी में प्रॉब्लम आ गई थी, नौकरी या तो छूट गई थी या नौकरी में उनको कम से कम ये बोल सकते हैं नोटिस पकड़ा दिया था, वो समस्याएं अब खत्म हो सकती है। नई नौकरी आपको मिल सकती है या नौकरी में जो समस्याएं आ रही है वहां से आपका समझौता हो जाएगा, आप वापस कंटिन्यू कर पाएंगे। इस समय में संतान से संबंधित कष्ट से भी राहत मिलेगी। अब बात करते हैं रोमांटिक जीवन की। यदि अटैचमेंट की बात की जाए, यदि रिलेशनशिप की बात की जाए, तो शनि आपके जीवन में प्यार की बाहर लेकर के आ सकते हैं। आप इस समय किसी के प्रति अपने प्रेम का इजहार भी कर सकते हैं, अपना स्नेह, अपना प्यार भी बरसा सकते हैं। अब बात करते हैं अगली राशि मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों के लिए शनि राशि से सेवंथ हाउस में मार्गी होने जा रहा है। सातवें भाव को पार्टनरशिप, वैवाहिक जीवन, दाम्पत्य सुख, गृहस्थ सुख, इन सब के लिए जाना जाता है। शनि के मार्गी अवस्था में आने से आप और आपके जीवन साथी में चल रहा तनाव खत्म हो जाएगा, मनमुटाव खत्म हो जाएगा। जो भी आनाकानी चल रही थी, जो भी एक दूसरे के प्रति कहा सुनी थी, उन सब में विराम लगेगा, उन सब में स्थितियां नियंत्रण में आएगी। भाग्य का भी आपको पूरा सहयोग मिलने के संकेत शनिदेव कर रहे हैं, क्योंकि शनिदेव जहां पर हैं वहां से तीसरी दृष्टि से भाग्य स्थान को देख रहे हैं। आपके लिए यह समय बैक टाइम से अर्थात पिछले समय से चली आ रही किसी बड़ी समस्या से निजात पाने का भी है, अर्थात उसे राहत पाने का भी है। बिजनेस पार्टनर के साथ में जो भी आप पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं, आपके पार्टनर्स के साथ में भी रिश्ते पहले से ज़्यादा बेटर हो सकते हैं। अगर कोई कन्फ्यूज़न था, अगर कोई एक दूसरे पे शंका थी, वो भी यहाँ पर ख़त्म हो जाएगी, उससे भी राहत प्राप्त करेंगे और स्ट्रेंथ आपकी इंप्रूवमेंट पे आएगी।
शनि वक्री होने पर आप स्वास्थ्य, आपका स्वास्थ्य जो अभी तक खराब चल रहा था वह भी राहत देगा, वह भी अनुकूल होगा, आपके नियंत्रण में आएगा। यदि कोई प्रॉपर्टी को लेकर के विवाद चल रहा था तो वह विवाद अब समाप्त हो सकता है, उस पर समझौता हो सकता है, कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है, सेटलमेंट हो सकता है, वो प्रॉब्लम भी आपकी समाप्त हो सकती है। तो आपको ये मार्गी शनि अच्छा फल देने वाला है। आइए अब बात करते हैं अगली राशि, वह है कर्क राशि। कर्क राशि वाले व्यक्तियों के लिए शनि राशि से सिक्स्थ हाउस में मार्गी होने जा रहा है। राशि से सिक्स्थ हमेशा पॉजिटिव बोला जाता है, सबसे ज़्यादा बेटर फल देने वाला बोलते हैं, अनएक्सपेक्टेड गेन देने वाला बोलते हैं। छठा भाव रोग, शत्रु का भाव कहा जाता है। यदि आप अपने विरोधियों की चुनौतियों से परेशान थे तो शनि के मार्गी अवस्था में आने से आप अपने शत्रुओं को पराजित करने में सफल हो जाएंगे, अर्थात उनको कंट्रोल में ले आएंगे, उन पर काबू पा लेंगे। यदि आपका कोई कोर्ट केस चल रहा है तो आपको इस समय में सफलता मिलने की पूरी पूरी संभावना है। अपना पूरा स्ट्रेंथ, अपनी पूरी ताकत लगा दीजिए उसमें। अभी तक आप अत्यधिक खर्च से भी परेशान थे, जिस पर आप इस समय में लगाम लगाने में पूरी तरह से कामयाब हो सकते हैं। छोटे भाई बहनों के साथ में भी यदि कोई विवाद था, विवाद यदि चल रहा है तो भी इस समय में खत्म हो जाएगा, अर्थात वो भी आपके पारिवारिक जीवन में जो समस्या थी वो भी समाप्त हो जाएगी। आपका जीवन राइट ट्रैक पर अर्थात खुशहाली की तरफ आगे बढ़ेगा। स्वास्थ्य के स्तर पर भी आपको राहत मिल सकती है, छोटी मोटी यात्राएं भी आपको करनी पड़ सकती है। और कामकाज के लिए जो भी यात्राएं करेंगे, बिजनेस के लिए जो भी यात्राएं करेंगे, वो आपके लिए लाभकारी होगी, वो आपके लिए फायदेमंद रहेगी। उस यात्रा से आपको गेन मिलेगा, आपके स्ट्रेंथ में, आपके पराक्रम में, आपकी गुडविल में वृद्धि होगी। अतीत में किए गए किसी निवेश से अर्थात जो भी पास्ट में आपने इन्वेस्टमेंट्स किए हैं उनसे आप लाभ की उम्मीद इस मार्गी शनि में कर सकते हैं। अर्थात 18 सितंबर 2019 से लगा करके 24 जनवरी 2020 तक यह शनि धनु राशि में मार्गी रहेगा, जो कि 30 अप्रैल 2019 से वक्री चल रहे थे। तो यह जो समय है आपके पास में 18 सितंबर से 24 जनवरी तक का, यह समय बहुत फायदेमंद है, बहुत ही अच्छा है। आइए अब बात करते हैं सिंह राशि के बारे में। सिंह राशि वाले जातकों के लिए शनि राशि से फिफ्थ हाउस में मार्गी होने जा रहा है। फिफ्थ हाउस को संतान का, फिफ्थ हाउस को प्रेम का, फिफ्थ हाउस को बुकिश नॉलेज का, एप्लीकेशन, एप्लीकेशन का, डे टू डे की इनकम के लिए जाना जाता है। सिंह राशि वालों के जो व्यक्ति प्रेम करने वाले हैं अर्थात जिन व्यक्तियों का अपने कोई न कोई पार्टनर से, जिन लोगों के साथ में अटैचमेंट है, उनसे यदि कोई मनमुटाव चल रहा था, लड़ाई झगड़ा चल रहा था, बिना फालतू के आरोप प्रत्यारोप चल रहे थे, वो झगड़ा, वो अनकही बातें यहाँ पर सुलझ सकती है, वापस पैचअप हो सकता है, वापस दोस्ती हो सकती है, वापस रिलेशन सुधर सकता है।
इस राशि के लिए जिन लोगों को संतान की तरफ से समस्या उत्पन्न हो रही थी, उन्हें संतान की तरफ से अब खुशियों भरे समाचार मिल सकते हैं, चाहे वो एग्जाम के लेकर के हो, चाहे उनकी शादी ब्याह से संबंधित हो, या उनकी संतान की संतान की बात कर सकते हैं, अर्थात आपके पोते या नाती की बात कर सकते हैं। वहाँ से भी आपको अच्छे समाचार मिलने की उम्मीद है। इस इस समय जो 18 सितंबर से 24 जनवरी 2020 तक अर्थात मार्गी शनि का जो प्रभाव है उसके बारे में बात कर रहे हैं। वहीं दूसरी ओर जिन दंपतियों को संतान सुख की प्राप्ति नहीं हुई थी उन्हें संतान का सुख मिल सकता है, अर्थात उनको संतान प्राप्ति का समाचार मिल सकता है, उनका जीवन साथी कंसीमेंट कर सकता है या कंसीमेंट हो चुका हो, गर्भ धारण कर चुका हो, यह सूचना मिल सकती है। विद्यार्थियों के लिए भी ये समय, स्टूडेंट के लिए भी ये समय अनुकूल परिणाम लेकर के आया था, पॉजिटिव रिजल्ट लेकर के आने वाला है। लाभ प्राप्ति के लिए, गेन के लिए नए नए साधन भी आप इस समय तलाश कर सकते हैं। इनकम के लिए अर्थात रिसोर्सेज ऑफ इनकम के लिए और कोई रिसोर्सेज तलाश कर सकते हैं, अर्थात आपकी इनकम बढ़ाने के लिए जो भी उपाय करने हो, जो भी एफर्ट करने हो, वो एफर्ट आप इस समय करेंगे और उसमें सक्सेस हो सकते हैं। हाल ही में यदि भविष्य के लिए कुछ धन बचत करने में आपको परेशानी हुई है अर्थात सेविंग्स आपकी नहीं हो पा रही थी, तो इस समय आप सेविंग कर सकते हैं, वो रुपया पैसा आप बचा सकते हैं जो कि पीछे के समय में अर्थात 30 अप्रैल के बाद में एक्सपेंसेस ज़्यादा थे या खर्च ऐसे हो रहे थे जिसको आप टाला टाल सकते थे, टाला जा सकता था, लेकिन वो टाल नहीं पाए और वो एक्सपेंसेस हो गए। ऐसी स्थिति में अब आपको राहत मिल सकती है, पैसा आपका बच सकता है, मनी मैनेजमेंट आप अच्छे ढंग से कर पाएंगे। आइए अब बात करते हैं कन्या राशि की। तो कन्या राशि वालों के लिए शनि राशि से फोर्थ हाउस में मार्गी होने जा रहा है। फोर्थ हाउस का मतलब है सुख, फोर्थ हाउस का मतलब होता है माता, फोर्थ हाउस का मतलब भूमि, भवन, वाहन, और फोर्थ हाउस का मतलब है पर्सनल लाइफ का सुख। जिस शब्द के पीछे सुख आता है वो सब कुछ फोर्थ हाउस से देखा जाता है। आपके लिए यह समय सुख सुविधाओं में वृद्धि का संकेत कर रहा है, अर्थात आपकी लाइफ में भौतिक सुख सुविधाएं बढ़ेगी, फैसिलिटीज़ बढ़ेगी, आपको घर में आने के लिए जो अट्रैक्शन होता है वह अट्रैक्शन प्राप्त होगा, अर्थात घर में रिलैक्सिंग एटमॉस्फेयर होगा, चाहे वो सामान खरीदने से हो, चाहे वो इंटीरियर से हो, या नया कुछ भी आपने एसी लगाया है, नया कूलर लगाया है, एक्स वाई जेड कुछ भी हो सकता है, लेकिन वो सुख सुविधा में वृद्धि से आपको अच्छा लगेगा घर में रहने से और घर में आने से। तो कन्या राशि के जिन लोगों का अभी तक अपने परिवार से, अपने घर वालों से, अपने माता पिता से, अपने छोटे भाई बहनों से मन मुटाव चल रहा था, उनकी इस स्थिति में सुधार होगा। भौतिक संसाधनों का अर्थात जो भी भौतिक आपके सुख सुविधाएं, उनका पूरा सुख आपको मिल सकता है, वो पूरा भोग आप प्राप्त कर सकते हैं। जो भी आपने अरेंज किया है, जो भी आप अपने घर में बसाया है, उसका सुख आपको मिल पाएगा।
इस समय आप अपने विरोधियों को शानदार जवाब दे सकते हैं, बहुत करारा जवाब दे सकते हैं, आप उसमें सक्षम हैं और आप उसमें सफल हो जाएंगे। नौकरी और व्यवसाय करने वाले जातकों के लिए भी उन्नति के आसार हैं। जो भी नौकरी वाले उनको प्रमोशन मिल सकता है, उनको अच्छी पोस्ट मिल सकती है, या यदि वो नौकरी चेंज करना चाहते हैं, जॉब को स्विच ओवर करना चाहते हैं, ये समय भी उनके लिए अच्छा है। वो चाहें तो जॉब को स्विच ओवर कर सकते हैं। आपका हेल्थ, आपका स्वास्थ्य भी बेहतर बने रहने के आसार मार्गी शनि बना रहे हैं, अर्थात हेल्थ वाइज भी यह समय आपके लिए अच्छा है।
मनुष्य ग्रहों के अधीन है, अतः ग्रहों की अनुकूलता प्राप्त करके हम अपने भाग्य को जगा सकते हैं, सामाजिक प्रसिद्धि एवं आर्थिक उन्नति और उत्तम स्वास्थ्य प्राप्त कर सकते हैं। ये सब रत्नों द्वारा संभव है। जी हाँ, हर कुंडली में त्रिकोण सबसे अधिक बलशाली माना गया है और वो त्रिकोण है लगन भाव, पंचम भाव और नवम भाव का। लगन अर्थात जीवन, पंचम भाव अर्थात बल, बुद्धि, विद्या, संतान एवं प्रसिद्धि, नवम भाव अर्थात भाग्य एवं धर्म। यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में ये तीनों भाव बलवान हो तो वो व्यक्ति भाग्यशाली, प्रसिद्ध एवं धनवान होता है। भाग्य वृद्धि लॉकेट आपकी कुंडली के जीवन के लिए प्रसिद्धि, भाग्य, प्रबलता का एक ऐसा उत्कृष्ट संयोग है जो आपकी इच्छाओं और कामनाओं को पूर्ण करने में सहायक होता है। आपके लग्नेश, भाग्येश एवं पंचमेश के उपरत्नों का बीसा यंत्र सहित एक ऐसा लॉकेट है जो आपको भाग्यशाली, प्रसिद्ध एवं धनवान बनाता है। स्क्रीन पर दिए आप हमारे किसी भी नंबर पर संपर्क करके अब और अधिक प्रभावशाली बीसा यंत्र सहित ये लॉकेट प्राप्त कर सकते हैं।
अब बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि वाले जातकों के लिए शनि राशि से थर्ड हाउस में मार्गी होने जा रहा है। थर्ड हाउस को पराक्रम, छोटे भाई बहनों का सुख, आपका बाहुबल, आपकी गुडविल, आपके दोस्त, आपके सबऑर्डिनेट्स या आपके डोमेस्टिक सर्वेंट बोलते हैं, आपका काम करने वाले, उन लोगों के लिए जाना जाता है। तो राशि से थर्ड आया हुआ शनि हमेशा पॉजिटिव देता है और मार्गी शनि इस पॉजिटिव से नेगेटिव साइड की तरफ जाता है, तो वो जो स्ट्रेंथ में कमी आई थी गुडविल में, आपके पर्सनल स्ट्रेंथ में, पर्सनल रेपुटेशन में, वो अब सुधरेगी। तो तुला राशि के जिन लोगों का पराक्रम अभी क्षीण स्थिति में था, अर्थात कमजोर स्थिति में आ गया था, शनि के मार्गी होते ही उनके पराक्रम में भारी वृद्धि होगी, जिसके परिणाम स्वरूप कार्यस्थल पर अर्थात ऑफिस में आपके प्रदर्शन में, आपके प्रदर्शन में अर्थात आपकी जो रेस्पॉन्स है उसमें बहुत शानदार परिवर्तन देखा जा सकता है, आश्चर्यजनक परिवर्तन देखा जा सकता है। छोटे भाई बहनों से भी कोई विवाद है तो वो भी सुलझ जाएगा, वो भी सही रास्ते पर आ जाएंगे, आपकी बात मानने लगेंगे।
इस समय आप अपने वरिष्ठ अधिकारियों की नज़र में आ सकते हैं, अच्छा अर्थात नज़र में चढ़ सकते हैं, जिससे कि वो आपकी तरक्की के रास्ते खुलने के आसार बनेंगे, वो आपके सहयोगी बनेंगे, आपको सपोर्ट करेंगे। जो विवाहित जातक लंबे समय से संतान प्राप्ति को लेकर के चिंतित थे, प्रयासरत थे, लेकिन अभी तक मायूसी हाथ लग रही थी, तो इस समय शनिदेव उनकी मुराद पूरी करने के योग बना रहे हैं। अर्थात आपकी राशि से थर्ड हाउस में शनि है, उनकी तीसरी दृष्टि आपकी राशि भाव से फिफ्थ हाउस में, फिफ्थ हाउस का अर्थ ही संतान है, तो शनि की तीसरी दृष्टि हमेशा पॉजिटिव फल देती है, तो यहाँ पे संतान वाली बात में इंप्रूवमेंट आएगा, पॉजिटिविटी आएगी। तो ये आपकी मुराद, ये आपकी इच्छा, यह आपकी आकांक्षा, यह आपकी कामना पूरी होने के योग बन रहे हैं, आपको बधाई। हालांकि अविवाहित जातकों के रोमांटिक जीवन में हो सकता है उन्हें उतार चढ़ाव देखने का सामना, उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है, कोई न कोई अनबन हो सकती है, उससे बचने का प्रयास कीजिएगा। कठोर परिश्रम का फल आपको मिल सकता है, भाग्य का पूरा साथ भी आपको मिलेगा। जो भी आप एफर्ट कर रहे हैं उस एफर्ट में जान डाल दीजिए। जितना आप ज़्यादा एफर्ट करेंगे उतना ही ज़्यादा स्ट्रेंथ, ज़्यादा आपको सपोर्ट मिलेगा लक का। और आपके लिए ये सलाह है कि अनावश्यक खर्चों से बचने का प्रयास करें। यह समय ऐसा है जिसमें जो बचाएंगे वो आपके लिए बेटर है, क्योंकि 24 जनवरी 2020 से आपको शनि का ढैय्या लग जाएगा। तो जो आप अभी बचाएंगे, अभी जो भी एफर्ट करेंगे वो आपके आगे काम आ सकते हैं, आगे आपके प्रॉब्लम में सहायक बन सकते हैं। आइए अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वाले जातकों के लिए शनि राशि से सेकंड हाउस में मार्गी होने जा रहा है। सेकंड हाउस को धन और परिवार, आपका ससुराल, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, आपकी संचित संपत्ति, आपका इन्वेस्टमेंट, आपके शेयर, आपके बॉन्ड, आपका गोल्ड और आपका सिल्वर या जो भी हीरे जवाहरात आपके पास में, वह आपकी स्ट्रेंथ है, वो, वो सब कुछ सेकंड हाउस से देखा जाता है। सेकंड हाउस को वाणी भी बोलते हैं, अर्थात वाणी के लिए भी सेकंड हाउस देखा जाता है। ब्रेन पावर उसके लिए सेकंड हाउस देखा जाएगा। तो अगर आपका अपने परिवार में, ससुराल में कोई लड़ाई झगड़ा चल रहा था, अनबन चल रही थी, तो वह इस समय में विवाद सुलझ सकता है, विवाद समाप्त हो सकता है, आपका कोई न कोई कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है। यह समय आपको उसमें सहयोग करेगा। धन भाव में शनि की बदली चाल आपके लिए धन प्राप्ति के नए रास्ते खोल सकती है। हालांकि आपको शनि की साढ़ेसाती का लास्ट फेज चल रहा है, उसके बावजूद भी मैं ये कहने जा रहा हूं कि 24 जनवरी 2020 को शनि की साढ़ेसाती पूरे ढंग से खत्म हो जाएगी। वहां तक अगर आपका कहीं पैसा फंसा है तो इस समय में आपको वो पैसा मिल सकता है, आपको एफर्ट करने चाहिए। कोई कोई नए नए रास्ते मिल सकते हैं आपको धन संपत्ति बढ़ाने के अर्थात फाइनेंशियल गेन करने के। तो पेरेंटल प्रॉपर्टी से रिलेटेड पैतृक संपत्ति से मिलने वाले लाभ में यदि किसी तरह का रोड़ा है, किसी तरह का विलंब चल रहा है, कोई न कोई बाधाएं चल रही है, तो यह शनि आपके उस इंतजार को खत्म कर सकते हैं। अर्थात आपका वो विवाद समाप्त हो सकता है, आपको संपत्ति मिलने के सारे रास्ते खुल सकते हैं और आप तक वो संपत्ति का सुख पहुंच सकता है।
भौतिक सुख संस्था संसाधनों में वृद्धि के योग यह शनि बना रहे हैं। यात्राएं भी आपके लिए लाभकारी होने के आसार हैं, अतः जो भी ट्रैवलिंग्स आपको मिलती है, जो भी अवसर मिलता है, आप जरूर करें। लेकिन एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, यदि आप स्वयं वाहन चलाते हैं, आप ड्राइविंग खुद करते हैं, चाहे वो मोटरसाइकिल है चाहे कार है। अब सिंपल वे में मैं बोल सकता हूँ मोटरसाइकिल के लिए तो कोई ड्राइवर नहीं रख सकता, लेकिन कार के लिए आप ड्राइवर रखें या कोई न कोई आपके ऑफिस का कोई सहयोगी हो, आपके कोई फ्रेंड हो, उनके साथ जाने का कोई न कोई स्टाइल आप बनाएं, कोई नियम बना लें या कोई न कोई एडजस्टमेंट कर लें जिससे आपको गाड़ी चलानी ना पड़े, क्योंकि यह समय गाड़ी चलाने में सावधानी रखने का है। आइए बात करते हैं धनु राशि की। तो धनु राशि वाले व्यक्तियों के लिए शनि फर्स्ट हाउस में मार्गी हो रहे हैं, अतः शनि की साढ़ेसाती का सेकंड फेज उनको चल रहा है। फर्स्ट हाउस से शरीर का विचार किया जाता है, शरीर के सुख का, आपके स्वभाव का, आपके साथ में जो भी जो भी घटनाएं होंगी उन सब के लिए फर्स्ट हाउस जिम्मेदार होता है। शनि के मार्गी होने से आप में एक ऊर्जा, तेजी, एक्टिवनेस आ जाएगी, आपका स्वास्थ्य भी पहले से ज़्यादा बेहतर होगा। शनि की तीसरी दृष्टि कुंडली में थर्ड हाउस पर है। कुंडली का अर्थ यहाँ पर राशि से, यह जो एपिसोड है, यह जो प्रोग्राम है, राशि पर बेस्ड है। भाई बहनों का पूरा सहयोग आपको मिलेगा। राशि से तीसरे भाव पर जा रही दृष्टि शुभता देती है, पॉजिटिवनेस देती है, गेन देती है। तो जो थर्ड हाउस है वो वो पराक्रम का है, वो गुडविल का है, भाई बहनों का है, यार दोस्तों का है, वहाँ से आपको सहयोग मिलेगा। रोमांटिक लाइफ की बात करें, अटैचमेंट की बात करें या कोई रिलेशनशिप की बात करें तो उसमें आपको पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। आपके पार्टनर से आपके रिश्ते अच्छे होंगे, अच्छे हो सकते हैं। यदि पूर्व में कोई गड़बड़ हो रही है तो वापस पैचअप हो सकता है, वापस रिश्ते सुधर सकते हैं। जो मैरिड है, जो विवाहित जातक है, उनका भी अपने जीवन साथी पर विश्वास बढ़ेगा, वहाँ पर भी प्यार बढ़ेगा, स्नेह बढ़ेगा, अपनत्व बढ़ेगा, समर्पण बढ़ेगा। कामकाज की दृष्टि से देखा जाए तो मार्गी शनि आपके लिए उन्नति के योग बना रहे हैं। नौकरी में यदि कोई समस्या थी तो समाप्त होती नजर आएगी। आइए अब बात करते हैं राशिफल में दसवीं राशि अर्थात मकर राशि। मकर राशि वालों के लिए शनि राशि से ट्वेल्थ हाउस में मार्गी होने जा रहा है। ट्वेल्थ हाउस का मतलब है शनि की साढ़ेसाती का फर्स्ट फेज। बारहवें भाव को एक्सपेंसेस कहा जाता है। बारहवें भाव को अपमान, अपयश, कोर्ट कचहरी, वाद विवाद, रोग, एक्सीडेंट, इन सब के लिए देखा जाता है। ट्वेल्थ हाउस का मतलब है नाश। ट्वेल्थ हाउस का मतलब है एक्सपेंसेस। एक्सपेंसेस किस चीज़ का? जो आपके पास में है। आपके पास हेल्थ है, आपके पास में वेल्थ है, आपके पास में शांति है, आपके पास में आपका शरीर है, आपके पास में आपके पुण्य है। इन सब चीज़ का लॉस हो सकता है, इन सब चीज़ का व्यय हो सकता है, इन सब चीज़ का नाश हो सकता है। कैसे हो सकता है? आपके खुद के कर्मों से। इसलिए अपने आप को कंट्रोल करें, अपने आप को नियंत्रित करें। शनि की साढ़ेसाती का अर्थ यही होता है विनाशकाली विपरीत बुद्धि। जो कुछ भी करें अपने अकेले के दिमाग से नहीं करें, दूसरों की सलाह ले लीजिए, ले, चाहे वो घर में पत्नी की हो, चाहे माँ की हो, बाप की हो, फादर की हो, मदर की हो, भाई बहन चाहे छोटे हों तब भी आप उनकी सलाह लीजिए। कोई ज़रूरी है कि आपसे उम्र में छोटा है उसमें अकल की कमी होगी, बहुत ज़्यादा अकलवान भी आपसे छोटे हो सकते हैं, इसलिए सलाह लेने में कभी कोई बुराई नहीं है। तो शनि के मार्गी होने से आपके खर्चों में वृद्धि हो सकती है, एक्सपेंसेस आपके बढ़ सकते हैं, आपका टेंशन बढ़ सकता है, आपकी चिंताएं बढ़ सकती है, आपका चेन ऑफ प्रॉब्लम आपकी लाइफ में आ सकती है। अर्थात एक प्रॉब्लम सॉल्व नहीं करें, दूसरी प्रॉब्लम, दूसरी सॉल्व नहीं करें, तीसरी प्रॉब्लम, ये सिचुएशन आपकी लाइफ में वापस आ सकती है जो कि 30 अप्रैल से शांत हो गई थी। अगर आपका कोई कोर्ट केस चल रहा है तो या तो आपको टालना चाहिए, नहीं तो आपको उसमें निराशा हाथ लग सकती है। धन के अपव्यय के कारण आपकी मानसिक चिंताएं बढ़ सकती है, अर्थात फाइनेंशियली लॉसेज हो सकते हैं बिना किसी बात के। एक्सपेंसेस करने के लिए हो सकता है दिखावे के लिए एक्सपेंसेस करें, हो सकता है हमको ये अंदाज़ा ही नहीं हो कि उसमें कितना खर्च लगेगा और हम कूद पड़ें और उसके बाद में एक्सपेंसेस ज़्यादा है, ज़्यादा से ज़्यादा होते ही चले जाते हैं। जैसा कि होता है कि यदि आप शादी ब्याह में कोई भी आपने घर फंक्शन कर रहे हैं, उसमें जो भी आप रेंज सोचेंगे उससे ज़्यादा खर्च हो जाता है। और कभी भी मकान बनाएंगे, कभी भी इंटीरियर कराएंगे, उसमें भी स्थिति यही आएगी, जो आप सोचेंगे उससे उससे आपको पैसा ज़्यादा ही खर्च होता है। तो ये जो धन का अपव्यय है, जो भी आप काम करें बजट बना के चलें, रेंज हमेशा रख करके चलें कि आपको किस रेंज तक जाना है। लेकिन इस समय अतीत में किए गए किसी भी निवेश से, कोई भी इन्वेस्टमेंट से अचानक आपको फाइनेंशियल गेन भी मिल सकता है। जो भी व्यक्ति अपनी फाइनेंशियल कंडीशन को बेहतर बनाने व भविष्य के लिए कुछ राशि बचाने की सोच रहे हैं, कुछ पैसा बचाने का सोच रहे हैं, कुछ सेविंग की सोच रहे हैं, तो शनिदेव आपकी जमा पूंजी में वृद्धि कर सकते हैं। सिर्फ आपको वो संकेत को समझना है, अपने आप को एक्टिव मोड पे लाना है, थोड़ा अपना दिमाग का इस्तेमाल करना है। आपको इस समय अपने स्वास्थ्य पर भी ध्यान देना चाहिए। आपके विरोधियों द्वारा आपके रास्ते में जो भी बाधाएं खड़ी की जा रही है, आप देखेंगे कि आप उनसे पार पा सकते हैं। अर्थात आपको उतनी जिम्मेदारी से फाइटिंग स्पीड पे आना पड़ेगा, हर हालत में आपको फाइटर बनना पड़ेगा। यह कभी भी सोचिए कि अब बस मुझे इससे ज़्यादा सहन नहीं होगा, तो वही शनि आपको स्पीड में डाउनफॉल का शिकार कर देंगे। हर हालत में आपने फाइटर बन के दिखाना है। अपने जो भी विरोधी है, प्रतिद्वंदी है, आप उस पर, आप उन सभी पर इस समय हावी रह सकते हैं। हावी होने का प्रयास करिए, आप सफल हो जाएंगे।
भाग्य का साथ आपको मिलने के आसार है और तो भाग्य का फायदा लेने के लिए आपको प्रयास करने पड़ेंगे, क्योंकि भाई क्योंकि भाग्य या किस्मत का फायदा भी जब भी मिल सकता है जब आप कर्म करें। कर्म के बिना किस्मत का भी सहारा नहीं मिलेगा, किस्मत का भी फायदा नहीं मिलेगा, यह बात ध्यान रखिए। आइए अब बात करते हैं कुंभ राशि की। तो कुंभ राशि वालों के लिए शनि ग्यारहवें भाव में मार्गी हो रहा था, इलेवंथ हाउस, इलेवंथ हाउस गेन का रहता है। शनि आपकी राशि से थर्ड हाउस, सिक्स्थ हाउस और इलेवंथ हाउस में सबसे ज़्यादा पॉजिटिव होता है, सबसे ज़्यादा स्ट्रेंथ देता है, सबसे ज़्यादा आपको गेन देता है, अनएक्सपेक्टेड गेन देता है। अब बारी आपकी है। इलेवंथ हाउस को आय, इलेवंथ हाउस को इच्छा पूर्ति, इलेवंथ हाउस को सक्सेस, इलेवंथ हाउस को एप्रिसिएशन। इलेवंथ हाउस का मतलब यही है कि जो भी आपने कर्म किया उसका फल आपको मिले और वो फल बेटर मिलने वाला है, वो फल पॉजिटिव मिलने वाला है। तो इच्छा पूर्ति का भाव इलेवंथ हाउस है। इलेवंथ हाउस में शनि के वक्री रहने से हो सकता है आपको अभी तक अपेक्षित लाभ से वंचित रहना पड़ा हो, अर्थात जो आपने एक्सपेक्टेशंस की हो वो गेन आपको नहीं हुआ हो। लेकिन मार्गी शनि से 18 सितंबर 2019 से जब शनि मार्गी हो जाएगा, इस स्थिति में परिवर्तन होगा और आपको लंबे समय से अर्थात थर्टीएथ अप्रैल से जिस लाभ के मिलने की आशा थी वह मिल सकता है। अर्थात जो फसल आपने बोई थी और वो फसल सिर्फ दिखने के बाद में अचानक से अचानक डिसअपियर हो गई, अर्थात गुम हो गई, वो वापस आपको दिखाई देगी। वही सब लाभ के अवसर, वही सारी चीज़ें वापस आपके सामने क्लियर होंगी और आपको गेन होगा। आपकी आय के, आपकी इनकम के सारे रास्ते खुलेंगे। जो भी नौकरी वाले व्यक्ति, नौकरी पेशा व्यक्ति हैं, उनको इंक्रीमेंट मिल सकता है, प्रमोशन मिल सकता है, जॉब चेंज हो सकती है, अच्छी जॉब मिल सकती है। यदि आप चाहते हैं अच्छी जॉब तो आपको अच्छी जॉब मिल सकती है। और जिन लोगों को नौकरी के ट्राई कर रहे हैं, नौकरी नहीं मिल रही है, तो यह समय 18 सितंबर से 24 जनवरी 2020 तक आपको जॉब मिलने वाली है। जो जातक किसी नए व्यवसाय या फिर किसी नई नौकरी करने की इच्छा रखते हैं, उनके लिए मार्गी शनि बहुत अच्छा है, बहुत लाभकारी है, बहुत सक्सेसफुल है। अच्छे स्वास्थ्य का लाभ भी आपको मिलेगा। रोमांटिक लाइफ में भी आपके रिश्ते मधुर होंगे। यात्राओं के योग भी आपके लिए बनेंगे और जिनके फायदेमंद बनने रहने की, फायदेमंद होने की, फायदेमंद बने रहने की उम्मीद आप कर सकते हैं। अगर कोई आपकी इच्छा काफ़ी समय से अधूरी थी तो इस समय पूरी हो सकती है। वक्त आ चुका है उस आपकी इच्छा को, उस आपकी कामना को, उस आपकी विश को सक्सेसफुल के रूप में पूरा होने का। आइए अब बात करते हैं आखिरी राशि मीन राशि। मीन राशि के जातकों के लिए शनि राशि से टेंथ हाउस में मार्गी होने जा रहा है। टेंथ हाउस को कर्म का भाव कहा जाता है। अर्थात अगर आप अभी तक अपने आप पर काम का दबाव, काम का प्रेशर महसूस कर रहे थे, तो अब आप उस प्रेशर को रिलीज मान सकते हैं। वह प्रेशर आप पर कम हो जाएगा, आप चीयरफुल मूड में आ जाएंगे, आप प्लेजर मूड में आ जाएंगे या आप खुश हो जाएंगे और राहत की सांस लेंगे।
कामकाजी जीवन में अर्थात जो भी आपका, चाहे वो बिजनेस की बात करें, चाहे वो नौकरी पेशा की बात करें, जो भी आपका काम था उसमें जो भी प्रॉब्लम आ रही थी, जो भी स्ट्रेस मिल रहा था या प्रेशर मिल रहा था, उससे भी आप रिलैक्स हो जाएंगे, उनसे भी परेशानियों से आपको निजात मिल जाएगी। नौकरी पेशा जातकों के काम की वजह से उनके जो भी उच्च अधिकारी हैं, जो भी उनके हाई ऑफिसर्स हैं, वो खुश होंगे और आपके सपोर्टिव बनेंगे, आपके सहयोग भी सहयोगी बनेंगे, आपको राह दिखाएंगे। जो भी पेंडिंग काम है उनके भी योग बनेंगे। जो मार्गी शनि आने वाला है उससे वह सारे कार्य आगे बढ़ेंगे, अतः जो रुके हुए काम थे, रुकी हुई योजनाएं थी, चाहे वो कोई भी प्लानिंग थी, उसमें जो भी रोड़े अड़े हुए हों वो एक एक करके निकल जाएंगे और वो सारे काम वापस चेन में आएंगे, वापस पाइपलाइन में आएंगे और आपका काम आगे बढ़ेगा। इस समय काल में आपके मान सम्मान में भी वृद्धि हो सकती है। जोखिम वाले क्षेत्र, उसमें धन जो भी इन्वेस्टमेंट करना है, पैसा इन्वेस्टमेंट करना है, वह जोखिम आप उठा सकते हैं, लेकिन अपने रिस्क पर। लेकिन प्रॉपर्टी का कोई पुराना विवाद फिर से उभर सकता है, ये ध्यान रखना है। इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं, बहुत अच्छे ढंग से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अपनी मदर से भी आपको कोई सहयोग मिल सकता है, लेकिन आपको उनकी सेहत पर ध्यान रखना पड़ेगा। जो भी मैरिड जातक हैं उनके दाम्पत्य जीवन में भी रिश्ते मधुर होने के आसार ज़्यादा हैं। उनकी जो स्ट्रेंथ है, जो भी उनका एनवायरनमेंट है, वो एनवायरनमेंट और ज़्यादा बेटर होगा। अर्थात आप ये बोल सकते हैं मधुर पल और ज़्यादा अच्छे होंगे, समर्पण का भाव और अच्छा होगा, स्नेह अपनत्व प्यार और बढ़ेगा। आइए अब बात करते हैं उपायों की। जिस जिस राशि को शनि नकारात्मक फल देगा वो मैंने आपको बतलाया है। हर राशि का मैंने राशिफल आपको बतलाया है। तो जिन लोगों को नेगेटिविटी मिलेगी, जिन लोगों को शनि अच्छा प्रभाव नहीं देगा, वो आखिर क्या करेंगे? तो वो उस शनि को मनाने के लिए जो भी उपाय कर सकते हैं वो उपाय करेंगे। अतः शनिदेव की पूजा करेंगे, तेल, राई, उड़द आदि का दान करेंगे। तेल कौन सा होना चाहिए? तेल जहाँ तक हो तिल का तेल हो या सरसों का तेल हो, अर्थात मस्टर्ड ऑयल हो। राई अर्थात काली राई, उड़द का मतलब काले उड़द, इन सब का आप दान कर सकते हैं। हनुमान जी की पूजा उपासना करने से भी शनि देव का क्रोध शांत होता है, क्रोध कम होता है। भगवान शिव की आराधना विशेषकर शिव मंत्रों के जाप से, महामृत्युंजय के जाप से, महामृत्युंजय कवच धारण करने से शनि दोष का निवारण होता है, शनि दोष से शांति मिलती है। पीपल में चूंकि समस्त देवी देवताओं का वास माना जाता है, अतः पीपल के पेड़ को सींचने से, सींचने का मतलब पानी डालने से, सायंकाल में वहां पर दीपक लगाने से भी शनि देव की प्रसन्नता मिलती है, शनि देव से राहत प्राप्त होती है, आशीर्वाद मिलता है।
शनि की शांति के लिए एवरीडे मतलब नित्य दशरथ रचित शनि स्तोत्र का पाठ करना भी बहुत शुभ रहता है। शनि की शांति के लिए पौराणिक ग्रंथों के अनुसार शिव रुद्राभिषेक और हनुमान जी की पूजा, मंत्र, जाप, हवन यह सब कुछ शुभ माना जाता है। कुछ अन्य उपाय करने का भी प्रयास कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे एक गोरज मुहूर्त में, गोरज का अर्थ है जब गाय, जब जानवर वापस घर की ओर आते हैं अर्थात संध्या काल में, उस मुहूर्त में चींटियों को चीनी मुलावा, चीनी मिक्स की हुई तिल का बुरादा डालना है, अर्थात काले तिल या सफ़ेद तिल जो भी हो उनका बुरादा बना लीजिए, मिक्सी में पीस सकते हैं आप, उसमें शक्कर मिला लीजिए, चीनी मिला लीजिए और वो जो पाउडर बना करके जहाँ भी चींटियों का बिल होता है वहाँ पे शाम को आपने डालना है। भगवान शंकर पर काले तिल और कच्चा दूध दोनों मिला करके नित्य प्रतिदिन उन पर चढ़ाना है, महामृत्युंजय मंत्र का जाप करते हुए। सुंदरकांड का पाठ करना सबसे अच्छा फल आपको प्रदान करता है। आप अपने नियम बना लीजिए, जिन लोगों को शनि के साढ़े सात ये ढैया है या जिन लोगों को शनि प्रताड़ित कर रहा है उन लोगों को रोजाना, और रोजाना नहीं हो सकता है तो हर मंगलवार और शनिवार सुंदरकांड का पाठ वो खुद करें और या फिर सुने। सुनने के लिए तो आज की तारीख में इतनी ज़्यादा फैसिलिटीज़ है कि आप अपने फ़ोन में डाउनलोड कर दीजिए, सब ईयरफोन के माध्यम से सुनिए, किसी को कोई लेना देना नहीं है कि आप क्या सुन रहे हैं, लेकिन आपकी भक्ति से, आपकी श्रद्धा से आपके संकट कम हो सकते हैं, आपके कष्ट कम हो सकते हैं। ठीक, काले उड़द से बना हुआ कोई भी खाद्य पदार्थ, चाहे वो दाल के बड़े हो, चाहे वो कचौरी हो, चाहे वो और कोई चीज़ हो, ज़रूरतमंद व्यक्तियों को देना है या साबुत काला उड़द का दान करना है। दान किसको दिया जाए? जिसको ज़रूरत है। जिसको ज़रूरत ही नहीं है उसको दान देने से क्या फ़ायदा होने वाला है। भैरव साधना या मंत्र जाप आदि करें। शनि के लिए भैरव की पूजा उपासना आता है। शनि देव के जो अधिष्ठित देवी देवता है वो कौन है? एक भैरव है। तो भैरव की पूजा उपासना से आपको शांति मिलेगी, राहत मिलेगी, उनके मंत्र जाप आपको करने चाहिए। काली की आराधना ठीक करने से भी अत्यंत शुभ फल प्राप्त होते हैं। अर्थात आपने नव दुर्गा का नाम सुना होगा, उसमें सबसे पहले काली आती है, तो माँ भगवती का काली रूप, उसकी पूजा करना सबसे ज़्यादा शुभ फल देता है। कोई भी व्यक्ति अपने घर में संध्या के समय गुग्गल का धूप दे, अर्थात एक प्रकार का धूप आता है, उसमें भी गुग्गल का धूप बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। शनि यंत्र का और उसके साथ नीली, या फिर अगर आप सक्षम है तो नीलम लगा करके, नीलम जड़वा करके वो लॉकेट धारण करें। नवग्रह दोष निवारण कवच आप धारण कर सकते हैं। शनि यंत्र का पिरामिड या नवग्रह दोष निवारण पिरामिड को जहां आप सोते हैं वहां साइड टेबल पर रख करके भी आप इन ग्रह दोष से निवारण से शांति प्राप्त कर सकते हैं, उस पीड़ा को हरने का कार्य कर सकते हैं, अतः उससे राहत प्राप्त कर सकते हैं।
और उपाय त्रिलोक्य विजय माला अर्थात जिसे पारद माला कहा जाता है सामान्य भाषा में, उसको धारण करना चाहिए। वो आपके शरीर से जितनी नेगेटिविटी है वो खींचने का काम करेगी। आशा करता हूँ यह एपिसोड आपको पसंद आएगा। आप अपने विचार और अपने सुझाव हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। मैं स्वयं अपनी पूरी टीम के साथ में आपके जीवन में शनि सदैव कल्याणकारी बने रहें, आपको हर कार्य में यश और सफलता मिले, ऐसी शुभकामनाएं देता हूं। जय शनिदेव। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना अपने परिवार के सभी सदस्यों का बहुत बहुत ख्याल रखें। नमस्कार।